इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा 3 मार्च 2024 को अधीनस्थ बोर्ड द्वारा आयोजित होने वाले संगणक भर्ती परीक्षा और सीएचओ भर्ती परीक्षा के लिए जनवरी 2024 की राजस्थान करंट अफेयर के 60 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन का वीडियो लेके आया हूं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram Group पे देखने को मिलेगी। वन के व्यू क्रॉस होने के बाद लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा राजस्थान में वर्तमान में कौन क्या है जनवरी 2024 की अपडेटेड के साथ वीडियो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो। डेली आपको मॉर्निंग में साढ़े दस बजे इसी तरह monthly wise current affair Rajasthan की देखने को मिलेगी, जिसमें आपको अगस्त से लेकर जनवरी तक की करंट अफेयर है वो कवर करवा दी जाएगी। तो आज के वीडियो में मैं 60 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन लेके आया हूं। वो सभी क्वेश्चन आपके जनवरी 2024 की राजस्थान करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, राज्य का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ बनाया जा रहा है? आपके पास ऑप्शन है कोटा, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर। तो राज्य का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज है यह आपके झालाना जयपुर में बनाया जा रहा है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जयपुर, यानी कि बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में आयोजित सड़सठवीं राष्ट्रीय विद्यालय अंडर सेवनटीन मुक्केबाजी प्रतियोगिता में राजस्थान के मुक्केबाजों ने कितने पदक जीते? बारह, पाँच, आठ, चार। तो महाराष्ट्र में आयोजित सड़सठवीं राष्ट्रीय विद्यालय अंडर सेवनटीन मुक्केबाजी प्रतियोगिता में राजस्थान के मुक्केबाजों ने पांच पदक जीते हैं। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब पांच पदकों में से गोल्ड एक जीते, सिल्वर दो और ब्रॉन्ज भी दो जीते हैं। तो इस तरह से टोटल कितने पदक जीते हैं? पांच पदक जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सबसे लंबी पानी की सुरंग राजस्थान में कहाँ बनाई जा रही है? आपके पास ऑप्शन है जयपुर से जोधपुर, कोटा से बाड़मेर, झालावाड़ से बारां, अजमेर से जयपुर। तो देश की सबसे लंबी पानी की सुरंग है वो आपके राजस्थान के झालावाड़ से बारां में बनाई जा रही है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ओकोबियस थार नामक मकड़ी की एक नई प्रजाति की खोज कहाँ की गई है? जयपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, अजमेर। तो हाल ही में ओकोबियस थार नामक मकड़ी की एक नई प्रजाति की खोज आपके जैसलमेर जिले में की गई है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा शरद महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? सिरोही, कोटा, जोधपुर, अजमेर। तो राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा शरद महोत्सव का आयोजन आपके माउंट आबू सिरोही में किया गया। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का तीसरा सबसे बड़ा ग्लास प्लांट किस जिले में लगाया जाएगा? आपके पास ऑप्शन है जयपुर, कोटा, भीलवाड़ा, अजमेर। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एशिया का तीसरा सबसे बड़ा ग्लास प्लांट है ये आपके भीलवाड़ा जिले में लगाया जाएगा। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमृतसर में इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड की मेजबानी में हुए कार्यक्रम में किसे इंस्पायरिंग ह्यूमन अवार्ड से सम्मानित किया गया? अरुण पुरोहित, अजय शर्मा, विनोद कुमार, कपिल शर्मा। तो अमृतसर में इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड की मेजबानी में हुए कार्यक्रम में इंस्पायरिंग ह्यूमन अवार्ड से सम्मानित जो किया गया है वो जोधपुर के डॉक्टर अजय शर्मा को सम्मानित किया गया है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा B. Next question, next question है आपके सामने, राज्य लोकायुक्त न्यायमूर्ति प्रताप कृष्ण लोहरा ने लोकायुक्त वार्षिक रिपोर्ट 2023 किससे सौंपी है? मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव, कलराज मिश्र, भजनलाल शर्मा, सचिन पायलट। तो राज्य लोकायुक्त न्यायमूर्ति प्रताप कृष्ण लोहरा ने लोकायुक्त वार्षिक रिपोर्ट 2023 है यह आपके कलराज मिश्र को सौंपी है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जेएनयू प्राणीशास्त्र विभाग द्वारा राज्य के किस क्षेत्र में पैलियोसीन इयोसिन काल के जीवाश्म खोजे गए? जयपुर, कोटा, जोधपुर, बाड़मेर। तो हाल ही में जेएनयू प्राणीशास्त्र विभाग द्वारा पैलियोसीन इयोसिन काल के जीवाश्म बाड़मेर जिले के थूमली गांव में खोजा गया है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा डी। इस वीडियो में मैं आपको जनवरी 2024 की 60 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन की चर्चा करूंगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। डेली आपको मॉर्निंग में साढ़े दस बजे इसी तरह monthly wise Rajasthan current affair देखने को मिलेगी। राजस्थान का पहला एथेनॉल प्लांट कहाँ बनाया जाएगा? जयपुर, बाड़मेर, जोधपुर, गंगानगर। तो राजस्थान का पहला एथेनॉल प्लांट है वो आपके गंगानगर के सूरतगढ़ में बनाया जाएगा। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और यूएई की थल सेना के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? जयपुर, कोटा, बीकानेर, अजमेर। तो भारत और यूएई की थल सेना के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन के पहले संस्करण का जो आयोजन है वो Mahajan field firing range Bikaner में किया गया है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीकानेर में अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव का आयोजन कब किया गया? 2 जनवरी से 8 जनवरी, 12 से 14 जनवरी, 6 से 12 जनवरी, 24 दिसंबर से 30 दिसंबर। तो बीकानेर में अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव का आयोजन आपके 12 से 14 जनवरी 2024 को किया गया। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ के हीरो के नाम से प्रसिद्ध किस परमवीर चक्र विजेता के स्मारक को लद्दाख में हटाए जाने को लेकर विवाद खड़ा हो गया? मेजर शैतान सिंह, मेजर पीरू सिंह, किशन सिंह राठौड़, राम सिंह राठौड़। तो भारत चीन युद्ध के हीरो के नाम से प्रसिद्ध परमवीर चक्र विजेता जिनके स्मारक को लद्दाख में हटाए जाने को लेकर विवाद खड़ा हो गया वो जोधपुर के मेजर शैतान सिंह थे। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई की सीनियर महिला राष्ट्रीय वनडे ट्रॉफी में राजस्थान टीम की कप्तान किसे बनाया गया? प्रियंका शर्मा, शिवांगी सिंह, रानी रामपाल, अर्चना शर्मा। तो बीसीसीआई की सीनियर महिला राष्ट्रीय वनडे ट्रॉफी में राजस्थान टीम की कप्तान प्रियंका शर्मा को बनाया गया। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram Group पर वन के व्यू क्रॉस होने के बाद देखने को मिलेगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरु पर्यावरण संरक्षण संस्थान जोधपुर के द्वारा लाइफ टाइम मरु रत्न पुरस्कार 2023 किसे दिया जाएगा? अमित शर्मा, कमलेश शर्मा, अर्जुन कुमार, ए और बी दोनों। तो मरु पर्यावरण संरक्षण संस्थान जोधपुर के द्वारा लाइफ टाइम मरु रत्न पुरस्कार 2023 आपके अमित शर्मा और कमलेश शर्मा को दिया जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का नाम देश विदेशों तक पहुंचाने वाले पंडित भवानी शंकर का हाल ही में निधन हो गया। इनका संबंध किस संगीत कला से था? पखावज वादक, खड़ताल वादक, बांसुरी वादक, मोरचंग वादक। तो पंडित भवानी शंकर हैं, इनका संबंध पखावज वादक से था और ये चूरू के भवानी शंकर रहने वाले थे। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार्टर्ड अकाउंटेंट की राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस 6 से 7 जनवरी 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? उदयपुर, कोटा, जोधपुर, अजमेर। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट की राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस 6 से 7 जनवरी 2024 उदयपुर में आयोजित की गई थी। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सबसे बड़ी अत्याधुनिक B S six petroleum refinery कहाँ बन रही है, जिसमें एशिया का सबसे बड़ा पेटकॉक डोम बनाया गया? जयपुर, कोटा, बालोतरा, अजमेर। तो देश की सबसे बड़ी अत्याधुनिक B S six petroleum refinery आपके कहाँ बन रही है? पचपदरा बालोतरा में बन रही है। नए जिले के बाद पचपदरा बालोतरा में शामिल हो गया, नहीं तो पहले आपके बाड़मेर जिले में शामिल था। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ए, सॉरी ए नहीं, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा बालोतरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला रीजनल ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर कहाँ बना है? डीग, ब्यावर, कैकड़ी, सलूम्बर। तो देश का पहला रीजनल ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर है वो आपके कैकड़ी में बना है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा एक जिला एक उत्पाद पहल के अंतर्गत राजस्थान को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? स्वर्ण, कांस्य, रजत, इनमें से कोई नहीं। तो भारत सरकार के वाणिज्य उद्योग मंत्रालय द्वारा एक जिला एक उत्पाद पहल के अंतर्गत राजस्थान को कांस्य पदक से सम्मानित किया गया। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरयू नदी के तट पर स्थापित भगवान राम की मूर्ति को झुंझुनू के किस मूर्तिकार ने तैयार किया है? सुनील जांगिड़, लक्ष्मण व्यास, राजकुमार पंडित, नरेश कुमार। तो सरयू नदी के तट पर स्थापित भगवान राम की मूर्ति को झुंझुनू के मूर्तिकार नरेश कुमार ने स्थापित किया। करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद में आयोजित बयालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी में राजस्थान के खिलाड़ियों ने कितने पदक जीते?
बारह, चार, नौ, आठ। तो हैदराबाद में आयोजित बयालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी में राजस्थान के खिलाड़ियों ने बारह पदक जीते हैं। इनमें से तीन गोल्ड जीते हैं, छः सिल्वर जीते हैं और तीन ब्रॉन्ज जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जयपुर में इंडिया स्टोन मार्ट 2024 का आयोजन कब किया गया? एक से पाँच चार फरवरी 2024, बारह से चौदह जनवरी, छः से बारह जनवरी, चौबीस से तीस दिसंबर। तो जयपुर में इंडिया स्टोन मार्ट 2024 का जो आयोजन है वो एक से चार फरवरी 2024 को किया गया। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीन दिवसीय राजस्थान प्रवास के दौरान राज्यपाल द्वारा राज्य के किस प्रसिद्ध कलाकार स्मृति चिन्ह भेंट किया गया? मीनाकारी, टेराकोटा, थेवाकला, ब्लू पॉटरी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मीनाकारी। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा क्विक लाइम उत्पादन प्लांट किस स्थान पर लगाया जाएगा? अजमेर, कोटा, जोधपुर, नागौर। तो एशिया का सबसे बड़ा क्विक लाइम उत्पादन प्लांट आपके खींवसर नागौर में लगाया जाएगा। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय वन पर्यावरण मंत्रालय ने देश के तीन शहरों को वेटलैंड घोषित करने का प्रस्ताव किया, यूनेस्को की रामसर संस्था को भेजा है। इनमें राजस्थान का कौन सा शहर शामिल है? जोधपुर, कोटा, उदयपुर, अजमेर। तो देश के तीन शहरों को वेटलैंड घोषित करने के लिए भेजा है, इनमें राजस्थान का उदयपुर जिला है और देश में इसके अलावा दो और कौन से, भोपाल और इंदौर। तो इस तरह से तीनों बो, बो, तीन जिले कौन से हो गए, भोपाल, इंदौर और उदयपुर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेलों को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने किस जिले में खेलो इंडिया बॉक्सिंग सेंटर की शुरुआत की है? जयपुर, कोटा, जोधपुर, अजमेर। खेलों को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने खेलो इंडिया बॉक्सिंग सेंटर की शुरुआत कोटा में की है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कोटा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलहवीं विधानसभा में राजस्थान सरकार ने अपना मुख्य सचेतक किससे बनाया? जोगाराम पटेल, सुरेंद्र पाल सिंह टीटी, जोगेश्वर गर्ग, सुभाष चंद्र। तो अपना मुख्य सचेतक किससे बनाया है? जोगेश्वर गर्ग को। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़सठवीं राष्ट्रीय स्कूल अंडर सेवनटीन कबड्डी प्रतियोगिता में राजस्थान ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण, रजत, कांस्य, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रजत पदक। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सबसे उम्रदराज बागिन कौन है जिनका हाल ही में सरिस्का टाइगर रिजर्व में मृत्यु हो गई? रिद्धि, मछली, सुल्ताना, एस टी टू। तो देश की सबसे उम्रदराज बागिन जिनका हाल ही में निधन हो गया वो थी बागिन एस टी टू। तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले के ऑपरेशन समानता अभियान को राज्य सरकार ने अपने सौ दिवसीय कार्य योजना में शामिल किया है? अजमेर, बूंदी, बाड़मेर, बारां। तो ऑपरेशन समानता अभियान आपके बूंदी जिले का है। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी एनसीआरबी रिपोर्ट के अनुसार हिट और रन के मामले में राजस्थान देश में किस स्थान पर है? पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे। तो हिट और रन के मामले में राजस्थान देश में चौथे स्थान पर है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लघु उद्योग भारती द्वारा उद्यमी सम्मेलन और सम्मान समारोह का आयोजन कहाँ किया गया? बालोतरा, जयपुर, बाड़मेर, बारा। तो लघु उद्योग भारती द्वारा उद्यमी सम्मेलन और सम्मान समारोह का जो आयोजन है वो आपके बालोतरा में किया गया। करेक्ट आंसर हो जाएगा बालोतरा, यानी कि ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़सठवीं नेशनल बास्केटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? अजमेर, जयपुर, बाड़मेर, बारा। तो सड़सठवीं नेशनल बास्केटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन आपके बाड़मेर जिले में किया गया। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छता संरक्षण पुरस्कार 2023 में एक लाख से अधिक आबादी श्रेणी में राजस्थान का सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार किसने जीता है? जयपुर हेरिटेज, जोधपुर, उदयपुर, कोटा। तो राजस्थान का सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार जयपुर हेरिटेज ने जीता है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले की संस्था ने चंदन के पेड़ को मारवाड़ में उगाने हेतु उन्नत किस्म विकसित की है? जोधपुर, कोटा, जयपुर, अलवर। तो राजस्थान के किस जिले ने संस्थान, किस जिले के संस्थान ने चंदन के पेड़ को मारवाड़ में उगाने हेतु उन्नत किस्म विकसित की है? यह है जोधपुर के आफरी ने। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जोधपुर का आफरी, यानी कि ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली में आयोजित ऑल इंडिया स्केटिंग स्पर्धा में उदयपुर की कृष्णा कंवर ने कौन सा पदक जीता है? कांस्य, स्वर्ण, रजत, इनमें से कोई नहीं। तो कृष्णा कंवर उदयपुर की, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रोपैथी चिकित्सा पद्धति को मान्यता देने वाला राजस्थान कौन सा राज्य बन गया? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। इलेक्ट्रोपैथी चिकित्सा पद्धति को मान्यता देने वाला राजस्थान है वो पहला राज्य बन गया। करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली AC sleeper Vande Bharat train की शुरुआत कहाँ से की जाएगी? जयपुर, जोधपुर, अजमेर, कोटा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा देश की पहली AC sleeper Vande Bharat train की शुरुआत जोधपुर से की जाएगी। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट भी जरूर करें, क्योंकि आपको संगणक भर्ती परीक्षा और सीएचओ परीक्षा दोनों पेपर एक ही दिन आयोजित होने वाला है। एक मॉर्निंग में होगा तो दूसरा इवनिंग में होगा, और ये आप दोनों पेपर तीन मार्च को ही आयोजित होंगे। तो इस बीच आपको इस एग्जाम के लिए अक्टूबर से लेकर जनवरी तक की करंट अफेयर कवर करवा दी जाएगी। अक्टूबर के अगस्त से लेकर जनवरी 2024 तक की करंट अफेयर मंथली वाइज इसी तरह प्रोवाइड की जाएगी डेली मॉर्निंग में साढ़े दस बजे, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बीकानेर में आयोजित ऊँट महोत्सव में मिस्टर बीकाणा का खिताब किसने जीता है? श्रीकांत व्यास, अतुल कुमार, रविंद्र जोशी, इनमें से कोई नहीं। तो मिस्टर बीकाणा का खिताब श्रीकांत व्यास ने इस बार जीता है, रविंद्र जोशी ने लास्ट ईयर जीता था, इस बार आपके श्रीकांत व्यास यानी कि ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छियालीसवीं जूनियर राष्ट्रीय हैंडबॉल प्रतियोगिता में राजस्थान ने कौन सा पदक जीता है? रजत, स्वर्ण, कांस्य, इनमें से कोई नहीं। तो छियालीसवीं जूनियर राष्ट्रीय हैंडबॉल प्रतियोगिता में राजस्थान ने रजत पदक जीता है, ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में 1800 मेगावाट का पहला पंप हाइड्रो एनर्जी प्रोजेक्ट कहाँ लगाया जा रहा है? बारां, जोधपुर, जयपुर, अजमेर। तो राजस्थान में 1800 मेगावाट का पहला पंप हाइड्रो एनर्जी प्रोजेक्ट आपके बारां जिले में लगाया जा रहा है। करेक्ट आंसर हो जाएगा बारां, यानी कि ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान के तहत कहाँ से लाभार्थियों को मकान के लिए पहली किस्त जारी की है? बारां, जोधपुर, जयपुर, अजमेर। तो आदिवासी न्याय महाअभियान की बारह करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्कीसवीं सीनियर एशियन हैंडबॉल चैंपियनशिप के लिए राज्य के किस खिलाड़ी ने भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया? आर के अग्रवाल, सुमित गोदारा, रमेश गोदारा, उदय सारण। तो इक्कीसवीं सीनियर एशियन हैंडबॉल चैंपियनशिप के लिए राज्य के खिलाड़ी जिन्हें भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया वो रमेश गोदारा। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग द्वारा 15 जनवरी 2024 को जारी की गई 2022-23 की बहुआयामी गरीबी सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान में गरीबी का प्रतिशत है आठ पॉइंट दो चार, बारह पॉइंट दो चार, चौदह पॉइंट पाँच सात, दस पॉइंट सात सात। तो राइट आंसर हो जाएगा दस पॉइंट सात सात, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दसवें राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे दिया गया? टीनू आनंद, जगदीश कुमार, टी रविकांत, इनमें से कोई नहीं। तो दसवें राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड आपके टीनू आनंद को दिया गया, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजीविका द्वारा सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेले का आयोजन कहाँ किया गया? जयपुर, जोधपुर, बाड़मेर, अजमेर। तो राजीविका द्वारा सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेले का आयोजन जवाहर कला केंद्र जयपुर में किया गया, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, Guinness book of world record संस्था ने पहली बार तनाव प्रबंध में किस शख्सियत को अवार्ड से सम्मानित किया है? सीताराम दास, हेमंत कुमार, लक्ष्यराज सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो Guinness book of world record संस्था ने पहली बार तनाव प्रबंध में लक्ष्यराज सिंह मेवाड़ को सम्मानित किया है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छब्बीस जनवरी को राजपथ पर इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की झांकी का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? आर के अग्रवाल, राजेंद्र प्रसाद, टी रविकांत, गौरव चौधरी। तो राइट आंसर हो जाएगा गौरव चौधरी, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस प्रसिद्ध चित्रकार ने राई के दाने पर अयोध्या के श्री राम मंदिर का मॉडल तैयार किया है? आर के अग्रवाल, लक्ष्मण सिंह, रमेश कुमार, हीरालाल। तो राई के दाने पर अयोध्या के श्री राम मंदिर का मॉडल तैयार किया है हीरालाल ने। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने टिफिन विद दीदी कार्यक्रम की शुरुआत कहाँ की है? बारा, कोटा, उदयपुर, अजमेर। तो कोटा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़सठवें नेशनल स्कूल खेल में राजस्थान महिला क्रिकेट टीम ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण, कांस्य, रजत, इनमें से कोई नहीं। तो सड़सठवें नेशनल स्कूल खेल में राजस्थान महिला क्रिकेट टीम ने रजत पदक जीता है। सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के महाधिवक्ता के पद पर किसे नियुक्त किया गया? आर के अग्रवाल, राजेंद्र प्रसाद, टी रविकांत, इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान के महाधिवक्ता के पद पर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय सड़क परिवहन नितिन गडकरी ने किस जिले में रेलवे ओवरब्रिज राम सेतु का लोकार्पण किया है? बारा, जोधपुर, जयपुर, बालोतरा। तो केंद्रीय सड़क परिवहन नितिन गडकरी ने रेलवे ओवरब्रिज राम सेतु का लोकार्पण आपके कौन से जिले में किया? बालोतरा जिले में। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस विद्यार्थी को विज्ञान प्रौद्योगिकी श्रेणी में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आर्यन सिंह, युवांश, लक्ष्य चौधरी, इनमें से कोई नहीं। Aryan Singh correct answer A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दसवें राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में प्राइड ऑफ राजस्थान अवार्ड किसे दिया गया? अशोक कुमार, आयुष चौधरी, मनोज कुमार, इति आचार्य। तो प्राइड ऑफ राजस्थान अवार्ड दसवें राजस्थान इंटर-, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इति आचार्य को दिया गया। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जयपुर में 21 दिन तक 21 किलोमीटर नंगे पैर दौड़कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले रनर कौन है? धीरज कुमार, प्रदीप यादव, आशुतोष कुमार, पंकज सिंह। तो 21 दिन तक 21 किलोमीटर नंगे पैर दौड़कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले हैं राजस्थान के प्रदीप यादव। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला गारमेंट रिसर्च ट्रेनिंग सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? बारा, जोधपुर, जयपुर, अजमेर। तो देश का पहला garment research training centre Jaipur में स्थापित किया जाएगा। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, Rajasthan housing board के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? आर के अग्रवाल, राजेंद्र प्रसाद, टी रविकांत, इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान हाउसिंग बोर्ड का अध्यक्ष टी रविकांत को। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्यावनवीं mister Rajasthan body building championship में मिस्टर राजस्थान का खिताब किसने जीता है? पंकज लाहोटी, अनिल कुमार, रविंद्र जोशी, अभिनव चौधरी। तो इक्यावनवीं mister Rajasthan body building championship में मिस्टर राजस्थान का खिताब जीता वो अनिल कुमार है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, तैंतीसवें पश्चिम राजस्थान उद्योग हस्तशिल्प उत्सव का उद्घाटन किसने किया? भजनलाल शर्मा, दिया कुमारी, प्रेमचंद बैरवा, इनमें से कोई नहीं। तो तैंतीसवें पश्चिमी राजस्थान उद्योग हस्तशिल्प उत्सव का उद्घाटन भजनलाल शर्मा मुख्यमंत्री ने किया। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थी आपके संगणक भर्ती परीक्षा और सीएचओ परीक्षा के लिए जनवरी 2024 की राजस्थान करंट अफेयर के साठ प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन। कल आपको कराऊंगा दिसंबर की, उसके बाद नवंबर, फिर अक्टूबर, फिर सितंबर, फिर अगस्त। इसी तरह डेली मॉर्निंग में इस यूट्यूब चैनल पर साढ़े दस बजे आपको monthly wise Rajasthan current affair देखने को मिलेगी। और कोई भी अपडेट जाने के लिए अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो।